डेटा और Information, ये दो टर्म आपने सुने होंगे। डेटा क्या होता है कि रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स। आप सपोज करिए कि मैंने आपसे पूछा कि आपकी हाइट क्या है, तो आपने बोला 150 सेंटीमीटर। दूसरे पर्सन से पूछा उनकी हाइट क्या है, तो उन्होंने बोला 160 सेंटीमीटर। तीसरे पर्सन से पूछा तो उनकी हाइट क्या है, तो उन्होंने बोला 170 सेंटीमीटर। तो ये जो तीनों लोगों ने अलग-अलग जो जानकारी दी वो चीज़ क्या है, डेटा है। लेकिन जब अब इन्हीं तीनों के बेसिस पे हम एक ये चीज़ निकालें कि तीनों का हमने क्या किया, एवरेज निकाले और एवरेज हाइट आई सपोज करिए कि 150 या फिर 165, तो हम ये जो 165 सेंटीमीटर आई कि तीन लोगों का एवरेज एज है, तो ये चीज़ क्या कहलाती है, Information कहलाती है। क्लियर। तो डेटा यानी कि जब आप सिंगल पर्सन से लेते हो तो वो डेटा हो गया, लेकिन उसी को जब आप प्रोसेस करते हो, उसको ऑर्गेनाइज करते हो, उसको स्ट्रक्चर में लेके आते हो, किसी स्ट्रक्चर में लेके आते हो डेटा को, तो वो चीज़ Information कहलाती है और उसके बेसिस पे आप कोई डिसीजन मेकिंग फर्दर ले सकते हो। तो that is Information. यानी कि Information क्या हो गया, प्रोसेस्ड फॉर्म ऑफ डेटा हो गया। आप अपने स्कूल में जाते हो तो आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हो, तो एप्लीकेशन फॉर्म में बहुत सारे आप जो है डेटा प्रोवाइड करते हो वहाँ पे। तो जब बहुत सारे स्टूडेंट्स का ऐसे ही डेटा जो है कलेक्ट किया जाता है और उसके बेसिस पे फिर उसको ऑर्गेनाइज करके स्ट्रक्चर करके जब कोई, आ, कोई फिगर या फैक्ट्स निकाले जाते हैं तो वो चीज़ Information कहलाती है। अब सपोज करिए कि आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि आपके इस क्लास में कितने स्टूडेंट हैं जो कि जनरल कैटेगरी से हैं, कितने एससी कैटेगरी से हैं, कितने एसटी कैटेगरी से हैं, कितने ओबीसी से हैं। तो ये एक एक बंदे को काउंट करके नहीं पता चलेगा, सबसे आपने डेटा कलेक्ट किया और डेटा कलेक्ट को कंपाइल किया, उसको जो है आपने ऑर्गेनाइज किया और आपको पता चला कि अच्छा 50% जो है जनरल हैं, 60% जो है एससी हैं, इस तरीके से जो फिर आपको जो है Information वहाँ से मिलती है। क्लियर। तो information is the processed, organised and structured data. Information data ही होता है, लेकिन डेटा को जब आप ऑर्गेनाइज कर लेते हो, प्रोसेस करते हो, उसको जो है स्ट्रक्चर में लेके आते हो, तो वो चीज़ Information कहलाती है। It enables decision making process. तो Information के बेसिस पे आप जो है फर्दर डिसीजन मेकिंग ले सकते हो। क्लियर। अब आप एक पर्सन जो है आपके यहाँ पे कोई प्रोडक्ट परचेज करता है तो वो डेटा हो गया, दूसरा पर्सन कोई प्रोडक्ट परचेज किया तो वो डेटा हो गया, लेकिन जब सब लोगों का जो है परचेज किया आपके यहाँ पे जितने लोगों ने, उनको जब आप कंपाइल करोगे और उसके बेसिस पे कोई Information आप निकालोगे तो उसके बेसिस पे आप डिसीजन मेकिंग ले सकते हो। क्लियर। यानी कि आपको पता चला कि अच्छा मेरे यहाँ से हॉर्लिक्स ज़्यादा बिकता है, कॉम्प्लेन कम बिकता है, तो अब आप क्या करोगे, हॉर्लिक्स जो है अपने यहाँ पे ज़्यादा प्रेफर रखोगे, अपनी शॉप पे वहाँ पे प्रोवाइड करके रखोगे, क्योंकि लोग ज़्यादातर हॉर्लिक्स परचेज कर रहे हैं। तो ये Information कैसे निकल के आई, जब आपने अलग-अलग डेटा को कंपाइल किया, उसको ऑर्गेनाइज किया। क्लियर। तो that is data and information. तो एग्जाम्पल के तौर पर रेस्टोरेंट है, तो एक सिंगल कंज्यूमर जो बिल अमाउंट देता है वो आपके लिए क्या है, वो डेटा है। लेकिन when the restaurant owner collect and interpret multiple bills over range of time, they can produce valuable information such as what menu items are most popular and whether the price are sufficient to cover supplies, overhead and wages. यानी कि जब एक सिंगल कस्टमर जो है आपके यहाँ पे कोई प्रोडक्ट परचेज करके जाता है, रेस्टोरेंट में आता है, खा के जाता है, तो वो आपके लिए डेटा हुआ। लेकिन जब मल्टीपल जो कस्टमर्स आए आपके रेस्टोरेंट में, उन्होंने खाना खाया, जब उनके बिल को आप एनालाइज करोगे, उनके बिल को आप अरेंज करोगे, प्रोसेस करोगे, ऑर्गेनाइज करोगे, तो वहाँ से आपको Information निकल के आएगी कि कौन सा ऐसा मेनू आइटम है जो ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, कौन सा ऐसा आइटम है जो ज़्यादा लोग प्रेफर कर रहे हैं, ज़्यादा लोग खाते हैं, या फिर जो भी आपने प्राइस चार्ज किए है, क्या उससे जो आपके सप्लाई, जो ओवरहेड, जो वेजेस हैं, क्या वो निकल के आ रहे कि नहीं आ रहे हैं, क्या प्राइस में चेंज करने की जरूरत है कि नहीं है। तो यानी कि आप जो डेटा है, डेटा से Information आए और Information के बेसिस पे आप क्या करते हो, डिसीजन मेकिंग्स करते हो। क्लियर। फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें Information की, तो सिंपल से बेसिक से फीचर्स हैं। सबसे पहली चीज़ रेलेवेंस, यानी कि जो भी आप Information प्रोवाइड कर रहे हो वो रेलेवेंट होना चाहिए। मेरा पर्पज़ कुछ और है, मैं प्राइसिंग फिक्स करना चाहता हूँ और आप जो है मुझे मार्केटिंग यानी प्रमोशन की जो है आप बात कर रहे हो, प्रमोशन से रिलेटेड Information दे रहे हो, तो रेलेवेंस नहीं है, तो रेलेवेंस होना चाहिए। टाइम लाइनेस, टाइम लाइनेस यानी कि आपका जो भी राइट Information राइट पर्सन को राइट टाइम पे प्रोवाइड किया जा रहा है। टाइम लाइनेस ऐसा नहीं कि आज हमें डिसीजन लेना है अगले छः महीने के लिए, आप जो मुझे चार साल पाँच साल पुराना डेटा ले रहे हो, नहीं, हमको करंट डेटा दीजिए। टाइम लाइनेस, एक्यूरेसी, जो भी आप डेटा प्रोवाइड कर रहे हो, जो भी आप Information प्रोवाइड कर रहे हो वो एक्यूरेट होना चाहिए, गलत Information नहीं होनी चाहिए। करेक्ट Information फॉर्मेट, जो भी आप Information दे रहे हो उसकी जो फॉर्मेटिंग है, टेबल में है, ग्राफ में है, चार्ट में है, वो सही फॉर्मेट में जो है आपको उसको Information को प्रोवाइड करना चाहिए। आप देखते होंगे जब भी कोई गवर्नमेंट की स्कीम आती है तो वहाँ पे टेबल फॉर्म में, वहाँ पे उसको ग्राफ के फॉर्म में और स्टेटमेंट के फॉर्म में भी जो है वहाँ पे सब फॉर्मेट में आपको दिखाया जाता है कि आपको जिससे भी समझ आए आप समझ सकें। कंप्लीटनेस, कंप्लीट यानी कि सारा डिटेल जो भी Information वो आधा अधूरा ना हो, करेक्ट तो है साथ ही साथ आधा अधूरा भी ना हो, पूरी Information आप जो है वहाँ पे उसको प्रोवाइड कीजिए। And last is accessibility, accessibility यानी कि उस Information को हम आसानी से एक्सेस भी कर सकें। Information अवेलेबल है लेकिन Information डेटा स्टोर में रखा है, डेटा वेयर हाउस में रखा है, लेकिन जो है आप जो है उसको एक्सेस ही नहीं कर सकते हो, तो फिर उस Information का कोई वैल्यू नहीं होता। तो ये कुछ फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि किसी भी Information में होनी चाहिए। क्लियर। अब बात कर लें कि टाइप ऑफ Information की, तो देखिए Information को डिवाइड करने के लिए कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं है, लेकिन आप अलग-अलग पर्पज़ के बेसिस में, नीड के बेसिस पे आप जो है उसको डिवाइड कर सकते हैं। जैसे कॉन्सेप्चुअल Information, कॉन्सेप्चुअल Information यानी कि जो आपकी नॉलेज को इंक्रीज करते हैं, बस कॉन्सेप्चुअल Information जो आपकी नॉलेज को इंक्रीज करते हैं। जैसे कि थ्योरीज हो गए, जो डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज आप जो है साइंस में, मैथ्स में पढ़ते हो, मैनेजमेंट बाय objective हो गया, फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट हो गया, ये सब क्या है, कॉन्सेप्ट नॉलेज है, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज है, तो ये कॉन्सेप्चुअल Information कहलाता है। प्रोसीजर Information यानी कि जहाँ पे किसी प्रोसीजर के बारे में आपको जानकारी दी जाती है, जैसे कार कैसे ड्राइव करना है, एसी को इंस्टॉल कैसे करना है, तो स्टेप्स यानी कि आप प्रोसीजर के बारे में Information दी जाती है। पॉलिसी Information यानी कि जब कोई आ, किसी कंपनी में कोई पर्सन ज्वाइन करता है तो उसको वहाँ पे आप देखते होंगे एम्प्लॉय हैंडबुक मिलता है, या फिर जब कोई आप प्रोडक्ट परचेज करते हो तो वहाँ पे आपको बुक मिलती है कि इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दीजिए कि इस प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करना है, वारंटी और गारंटी की क्या पॉलिसीज़ हैं, क्या Information है, वो सारी Information वहाँ पे दी जाती है। ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चरिंग कैसा है, तो वो सब चीज़ें क्या कहलाती हैं, वो पॉलिसी Information कहलाती हैं। इसी तरीके से डायरेक्टिव Information, कोचिंग में आप जाते हो तो वहाँ पे आपको डायरेक्शन दिया जाता है, मिलिट्री में आप देखिए तो वहाँ पे कमांड दिए जाते हैं, जो हेड होते हैं वो आपको जो है अपने जूनियर को कमांड करते हैं। तो ये क्या है, डायरेक्टिव Information, डायरेक्ट किया जाता है कि आपको ऐसा करना है, आपको वहाँ जाना है और इतने बजे तक यहाँ पे रिपोर्ट करना है, ये डॉक्यूमेंट लेके आना है, ये काम करना है, तो डायरेक्टिव Information हो गया। क्लियर। वहीं पे अलग अलग क्राइटेरिया से आप जो है इसको डिवाइड कर सकते हो, जैसे एक्शन एंड नॉन एक्शन।
एक्शन यानी कि वो Information जिसके बेसिस पे आप कुछ एक्शन लेते हो। आपको पता चला, आपको Information आई कि जो है मार्केट में नेक्स्ट मंथ जो है कोई फेस्टिवल आ रहा है और सेल्स बढ़ेगी, तो आपने क्या किया, इस Information के बेसिस पे आपने जो है और ज़्यादा प्रोडक्शन किया और ज़्यादा रॉ मटेरियल परचेज करके रख लिया। नॉन एक्शन यानी कि ऐसे Information जिसका सिर्फ आपको नॉलेज बढ़ता है, उसका कोई आप जो है एप्लीकेशन या फिर यूज़ नहीं करते हो, तो वो नॉन एक्शन Information हो गया। Recurring and non recurring information, recurring information जो एक पर्टिकुलर इंटरवल पे आपको जो है बार बार Information मिलती रहती है, जैसे मंथली सेल हो गया, तो मंथली सेल क्या है, हर मंथ आपको जो है ये Information मिलती रहेगी। नॉन रिकरिंग यानी कि जो एक बार होता है बार बार नहीं होता है। नॉन रिकरिंग जैसे कि loss due to closure of operation, आपने किसी एक ऑपरेशन को बंद कर दिया, उसकी वजह से जो लॉस हुआ, ये जो Information है ये नॉन रिकरिंग है, क्योंकि बार बार तो आप ऑपरेशन बंद नहीं करोगे तो बार बार वो Information आएगी नहीं। तो जो Information वन टाइम होती है वो नॉन रिकरिंग, जो Information आपको हर महीने हर साल मिल रही है वो रिकरिंग Information. इसी तरीके से इंटरनल एंड एक्सटर्नल Information होता है। इंटरनल यानी कि जो आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर की Information है तो वो इंटरनल Information, और जो ऑर्गेनाइजेशन के बाहर की Information है वो एक्सटर्नल Information. तो अलग-अलग बेसिस पे, अलग-अलग नीड पे जो है आप इसको डिवाइड कर सकते हैं टाइप ऑफ Information को। तो होप आपको क्लियर होगा कि Information क्या है, उसके क्या फीचर्स हैं और क्या टाइप्स हो सकते हैं। Wish you all the best, keep watching.